आप सभी का स्वागत है। अभी जो मैं आप सभी को बताने वाला हूं इसको समझिएगा और आपको सतर्क रहना है। पिछले कुछ दिनों से बहुत सारे फ्रॉड काउंसलर बहुत एक्टिव हो गए हैं। हो सकता है कि आपके पास कॉल गया होगा या जाएगा। जब ये फ्रॉड काउंसलर आपके पास कॉल करेंगे तो आपसे ये कहेंगे कि आपका जो रैंक है और आपके रैंक पे आपको जो कॉलेज मिल रहा होगा उससे बेस्ट कॉलेज ये दिला देंगे, यानी आपके रैंक के अनुसार जो कॉलेज मिल रहा होगा और 2 से 3 हजार अपर रैंक पे यानी अच्छा रैंक पे जो कॉलेज मिलेगा वो आपको आपके रैंक पे दिलाने की बात कहेंगे और आपसे इसको लेकर 50,000 टू 1.5 लाख का डिमांड करेंगे। मैं आप सभी को बता दूं कि ऐसे काउंसलर से आपको बचना है और सतर्क रहना है। आपको अपने काउंसलिंग के दौरान कोई भी गलत एक्टिविटी नहीं करना है। आपको आपके रैंक पे जो कॉलेज मिल रहा होगा वो आपको लेना, ऑप्ट करना है। इन लोगों के चक्कर में पड़ोगे तो मैं आपको बता दूं कि गलत पाए गए आपका रजिस्ट्रेशन तक कैंसिल कर दिया जाएगा। पहला point. Second point, state authority या एमसीसी ऐसा कोई भी गलत काम नहीं करता है, उसमें किसी भी का पैर भी नहीं चलता। मैं आपको बता दूं, अगर स्टेट का कोई मिनिस्टर भी ना पैरवी करे तब भी नहीं होता है। एक बात और आपको बता दूं, ये जो आपसे 50,000 टू 1.5 लाख का डिमांड करेंगे, ऐसे बहुत सारे ऐसे पैसे वाले पेरेंट्स हैं, फैमिली है, जो कि 10 लाख 15 लाख देकर इंडिया का टॉप कॉलेज पे एडमिशन कराने को तैयार है। अगर पैसे पे एडमिशन हो, बेस्ट कॉलेज मिले तो फिर तो हो गया। समझ में आ रहा है ना मैं क्या बता रहा हूं? आपके रैंक पे जो आपको कॉलेज मिलेगा वो आपको लेकर संतुष्ट रहना है। जब भी ये फोन करे फोन कट कर देना है आपको। बस मुझे आप सभी को यही बताना था। पिछले कुछ स्टूडेंट्स का मेरे पास फोन आ रहा है कि भैया ऐसे आ, कुछ काउंसलर बोल रहे हैं, क्या ये सही है? मेरा ब्लड प्रेशर ऊपर हो जा रहा है, सच बता रहा हूँ। मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए, इनसे दूर रहना है। जेन्युइन काउंसलिंग करो, जो मैं आपको यूट्यूब पे बता रहा हूं वो आप ईमानदारी से करो, ईमानदारी से बस। आपको और भी मुझे कुछ नहीं कहना है, समझदार हो आप, समझ जाएंगे। चलो अभी कितना ही, कोई भी डाउट हो तो आप मैसेज कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में।